हेलो फ्रेंड्स तो ये है वैस्वर्ट सीरिस का 38 पार्ट इसके बाकी पार्ट के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो लास पार्ट में हमने देखा कि जनरल येन हेवन में वापस आगया था और इसे मंकी किंग और गवान को लड़ने में बहुत हेल्प मिलती है इदर नाजिया के साथ लड़ाई में ओजू को अपना एक हाथ गवाना पड़ता है लेकिन अपने दोस्तों को बचाने के लिए वो एक बार फिर नाजिया से लड़ने को तयार हो जाता है वो जैंक से अपना और टीम का ध्यान रखने को बोलता है और फिर पूरी ताकत लगा कर अपनी ड्रैगन सोल को समन करता है जो इस बार गोल्डन कलर की है और हम देखते हैं कि शाओ की सोल भी उसकी मदद करने आई है नाजिया को भी इसकी बिल्कुल उमीद नहीं थी और व पिर वो उस पर अपनी इलेक्टिक पावर का यूज करता है लेकिन ओजू को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता और वो नाजिया को पकड़ कर अपने साथ ले जाता है आगे हम देखते हैं कि उसने नाजिया को गले से पकड़ लिया है जो उसकी इस गोल्डन सोल को देखकर बहुत हैरान है और उतरूजी भी कहती है कि ये सब तो मेरे सपने से बिलकुल अलग हो रहा है नाजिया खुद को छुडाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन देखता है कि ओजू की पकड़ और तेज होती जा रही है और तब वो अपनी लाइटनिंग पावर यूज़ करने क और ये बोलकर वो नाजिया के साथ घाटी में जंप लगा देता है नाजिया भी उसे ऐसा करने से नहीं रोक पाता और रोजू कहता है कि इस घाटी से निकलना इंपोसिबल है और मैं मरते दम तक तुम्हारा पीछा नहीं छोडने वाला उसके साथी भी ये देखकर दंग जाते हैं और सबसे बड़ा शोक लगता है जैंग को जो इस तरह ओजू का साथ नहीं छोडना चाता मनी मन वो कहता है कि सोरी बोलने से काम नहीं चलेगा और ओजू को वापस लाने उस घाटी में कूच जाता है बाजी और सैंडी भला उसे अकेले कैसे जाने दे सकते थे औ और वो भी अपने मास्टर के पीछे चले जाते हैं ऐसा लगता है जैसे वो उसे वापस किशना चाते हैं लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी और वो तीनों उस कभी न खतम होने वाली खाई में गिरने लगते हैं बाए लैंग भी उनके पीछे जाना चाता है लेकिन पूछता है कि शैद उनका अंत आ गया है आगे का सीन हैविन का है जहां मंकी किंग अभी भी उन डाक सोल्स का मुकाबला कर रहा है तब ही उसे गवान का मैसेज रिसीव होता है जो उसे तुरंट अपने पास आने को कहता है और मंकी किंग सोचता है कि अभी इस लड़ाई को खतम करने का टाइम आ गया है वो तुरंट गुवान के और निकल जाता है जो खुद भी उन डाक सोल्स को खतम करने में लगा हुआ है और पूछता है कि क्या ये हमारे प्लैन के लिए सही वक्त है इस पर गुवान उसे बताता है कि जन्रविन के आने से हमें बहुत हल्प मि बोलता है और बताता है कि इसे वहाँ डालते ही सब कुछ चेंज हो जाएगा Monkey King उसे विश्वास दिलाता है कि मेरे होते चिंता करने के कोई जरूरत नहीं है और तलवार लेकर पैलेस के और निकल जाता है Dark Souls और बाकी देवता भी उसे जाते वे देखते हैं और डाइशीटियान अपने लोगों से उसे रोकने को बोलता है Dark Souls Monkey King को टार्गेट करने लगती है लेकिन वो कहता है कि अभी मेरे पास इसके लिए बिलकुल टाइम नहीं है तब ये एक दूसर Dark Journal उसे रोकने आता है लेकिन गवान उसे आगे नहीं जाने देता और कहता है कि तुम तो खुद भी पहले एक देखता रह चुके हो तो फिर इन Dark Souls का साथ क्यों दे रहे हो इस पर Dark Journal कहता है कि मैं वो तुमें बताना जरूरी नहीं समझता और ये कहकर गवान पर अटैक कर देता है गवान देखता है कि हर अटैक के साथ इसकी ताकत बढ़ती जा रही है और तब ही वो Dark Journal उसे पकड़कर नीचे पटक देता है वो गवान से कहता है कि कब से मैं तुमें मारना चाहता था और आज मेरी वो ख्वाईश पूरी हो जाएगी तब गवान कहता है कि तुम्हारे सपने भी तुम्हारी शकल की तरह बिल्कुल बदसूरत है और ये सुनकर उस Dark Journal को बहुत गुस्सा आता है गवान को सबक सिखाने के लिए वो अपनी पर्ज पावर एक्टिवेट करता है जिसे निकली आग गवान को गेरने लगती है और वो देखता है कि ये तो Dark Ons की Legendary Magic Power है वो उड़कर उस चकर भी उसे निकलने के कोशिश करता है लेकिन आग उसे कही नहीं जाने देती और Dark Journal कहता है कि देवता होकर भी तुम अपनी मोद को नहीं टाल सकते फिर वो उस पर अपनी fire spikes यूज़ करता है जो गवान को चारो और से गेर लेती है और dark journal ये सोच कर खुश हो जाता है कि finally उसने गवान को माण डाला है तब ही वो spikes एक परपर energy निकलते वे देखता है और पता चलता है कि गवान ने खुद को बचा लिया है और वो उन spikes को उसी के और भेज देता है इधर monkey king बचता वो उस palace के और जा रहा है और यूआन कहता है कि लगता है अब मुझे इस बंदर को रोपना होगा तब ही पीछे से उसे येन की आवाज आती है जो कहता है कि एक टाइम पर मैंने तुम्हें अपना सच्चा दोस समझा था और मैं आज भी उस बात से दुखी हूँ जब तो मुझे छोड़कर चले गए थे जोआन को इन इमोशनल बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता और वो जैन को मारने के लिए उस पर अटैक कर देता है जैन भी समझ जाता है कि ये उसका दोस नहीं बलकि एक डाक सोल है और उसे टैकल करने के लिए वो अपनी तीसरी आँख खुलता है फिर वो खुद को यवान के अटैक से दूर ले जाता है और कहता है कि तुम्हारा दोस्त होने के नाते आज मैं तुम्हारी आदमा को शान्ती पहुचाने वाला हूँ आगे वो अपना आई चक्र एक्टिवेट करता है और उसकी और युवान की पावर सापस में टकरा जाती है इधर Monkey King पैलेस के करीब पहुच जाता है लेकिन देखता है कि Dark Souls ने उसे घेर लिया है और तब ही उसकी मदद करने गवान और यैन वहा आते हैं हैवन के बागी जर्नल्स भी उसकी हेल्प करने आते हैं और अपनी पावर से उन डाक सोल्स को रोपने लगते हैं मंकी किंग बचता हुआ पैलेस की चहतक पहुँच जाता है और कहता है कि रूलाई ने जो काम मुझे दिया था आज मैं उसे पूरा करने वाला हूँ सबी देवता उमीद से उसकी और देखते हैं और मंकी किंग बिना टाइम वेस की उस तलवार को इंसर्ट करतेता है ऐसा करते ही एक गोल्डन एनरजी निकल कर पूरे हैवन में फैल जाती है जिसे देखकर डाईशी ट्यान को बहुत गुसा आता है इसका असर अर्थ पर भी पड़ता है और हम देखते हैं कि देथ वैली में जॉम्बिस इसकी रोशनी बरदाश नहीं कर पाते और बचकर वहां से भागने लगते हैं बाईलेंग को भी होश आ जाता है और वो देखता है कि जॉम्बी से लड़ते वे उजी घायल हो गई है वो तुरांत उसे चेक करने जाता है और उजी कहती है कि तुमने मेरे लिए बहुत दुख सही है लेकिन अब सब कुछ ठीक होने वाला है और बस यह याद रखना कि च सोल्स का कबज़र नहीं होने दूंगा उसकी एनरजी हैवन के कोने कोने में जाने लगती है और वो कहता है कि दुनिया देवताओं से जस्टिस की उमीद करती है और अगर हम ही फेल हो गए तो नेचर का बैलेंस बिगर जाएगा यही हम देखते हैं कि डाक सोल्स से एक की बहुत तारिफ करता है और कहता है कि तुम लोग हैवन के सच्चे रक्षक हो फिर वो अपनी पावर से उनके घाव ठीक कर देता है और शीग वो कहता है कि यही डाईशीटियान तो मेरा सच्चा दोस्त है और असली लडाई तो अब शुरू होगी डाईशीटियान मंकी क से भी बहुत इंप्रेस होता है कि उसके और रूल आई के बगएर ये सब पोसिबल नहीं हो पाता और कहता है कि अब हैवन का फ्यूचर तुमी लोगों पर डिपेंड करता है उसके ऐसा कहते ही देवताओं का गुरूप डापवन से भीड़ जाता है और साउथ किंग को लगत कि कुछ डाक सोल्स भी शिप की तरफ वापस आ गए हैं मंकी किंग उन्हें भागने से रोकना चाता है लेकिन देखता है कि पीशा एक बार फिर उससे लड़ने आ गया है पीशा कहता है कि अब हमारी लड़ाई खत्म नहीं होई है और ये कहकर मंकी किंग पर अटैक कर देत है मंकी किंग इस बार उसे हलके में बिलकुल नहीं लेता और अपनी गोल्डन स्टिक का साइज बढ़ा कर पीशा को जमीन पर क्रश कर देता है और कहता है कि अब ये लड़ाई खत्म हो चुकी है आगे हम डाक सोल वाले डाइशी टियान को देखते हैं जो हैवन के पास बन उस आइलेंड पर आते हैं जहां बीचो बीच एक चोटी सी बिल्डिंग बनी हुई है और वो सब उसके अंदर चले जाते हैं वहां हमें तीन ग्रेफ्स नजर आती है और निंग निंग कहती है कि मुझे तो इससे डर लग रहा है कि कहीं हमसे कुछ गलती ना हो जाए तब लाई शीटियानों से समझाता है कि डरने की कोई जरूरत नहीं है और डार्क सोल्स का फादर होने के नाते वो हमारी बात जरूर समझेंगे तब ही हम ग्रेफ से किसी को बाहर निकलते वे देखते हैं और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड भी खत्म हो जाता है तो दोस्तों ये सीजन 4 का लास्ट एपिसोड था और हमें पता है कि आपको ये सीरिज बहुत पसंद आई है लेकिन अगले सीजन के रिलीज होने तक आपको वेट करना होगा तब तक आप हमारे चैनल पर दूसरी सीरिज को इंजोई कर सकते हैं तो जाने से पहले लाइक और करना ना भूले थैंक यू